नमस्कार दोस्तों, मैं रितेश पासवान आज की इस वीडियो में सिखाने वाला हूं ऐसे Formula के बारे में जो काफी यूजफुल है। तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा तभी आप समझ पाएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज चैनल को LIKE & SUBSCRIBE करना ना भूले लास्ट में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो हमने एक्सेल को ओपन कर लिया है फोन के अंदर। तो अब जानेंगे यहाँ पर हमने एक डाटा रेडी कर रखा है। जैसे यहाँ पर लिख रखा है choose Formula, यहाँ पर लिख रखा है index data, ठीक है। ये हमारा डाटा है। अब होता क्या है, मान लीजिए कोई कोचिंग सेंटर है, कोई इंस्टीट्यूट है, हमें ये पता करना है कि कौन सा स्टूडेंट किस rank पे है। तो मैं यहाँ पर rank डालते ही एक दो ऑटोमेटिक यहाँ पर स्टूडेंट का नाम आ जाना चाहिए। तो उसके लिए हम Formula यूज़ करेंगे choose का। और choose Formula हर जगह आप यूज कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि यहीं पर यूज कर सकते हैं, आप कहीं भी यूज कर सकते हैं, आप उसका पोजीशन निकालने के लिए या rank के अकॉर्डिंग उसका नाम जानने के लिए। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पर आना है, सॉरी नेम पे, इस वाले डाटा पे, और यहाँ पर आपको क्या करना है, choose Formula का यूज करना है। तो इक्वल और यहाँ पर लगाएंगे हम सी एच डबल ओ और एस ई। उसके बाद आपको क्या करना है, ब्रैकेट करना है ओपन। तो हम यहाँ से ब्रैकेट ओपन करते हैं। उसके बाद आपको rank पे जाना है, इस पे rank पे आने के बाद आपको लगाना है कोमा, सॉरी ये कोमा नहीं है, कोमा लगाना है यहाँ से। कोमा लगाने के बाद आपको लिखना है इन्वर्टेड कोमा, सॉरी हमने rank को नहीं लिया, पहले rank को लेते हैं, rank को ले लिया। फिर उसके बाद क्या करना है, आपको कोमा लगाना है। ओके, तो हम यहाँ पर लगाते हैं गाइस कोमा, फिर इन्वर्टेड कोमा, और यहाँ पर नाम लिखेंगे, किसका नाम, जो फर्स्ट पे नाम है यहाँ पर इस डाटा में, index data में, ठीक है, यहाँ पर तो इसका नाम है संध्या, तो हम लिखते हैं संध्या, ध्या, ओके संध्या। संध्या लिखने के बाद आपको क्या करना है, फिर से क्या करना है, इन्वर्टेड कोमा लगाना है, फिर कोमा, फिर से इन्वर्टेड कोमा, और जो सेकेंड नाम है कृष्णा, हमें कृष्णा लिखना होगा। ओके, ये मैनुअल आपको एक ही बार लिखना है, बार बार नहीं लिखना, और उसके बाद अपना ऑटोमेटिक आता रहेगा। फिर से क्या करना है, इन्वर्टेड कोमा, फिर कोमा, फिर इन्वर्टेड कोमा, फिर से then क्या नाम लिखा है, दीपिका, तो यहाँ पर हम लिखते हैं दीपिका, ओके दीपिका। उसके बाद इन्वर्टेड कोमा, फिर कोमा, फिर इन्वर्टेड कोमा, और लास्ट जो नेम है वो है मोहित, तो यहाँ पर लिखते हैं मोहित। ओके, फिर उसके बाद इन्वर्टेड कोमा करना है, उसके बाद आपको कर देना है एंटर, ब्रैकेट क्लोज करके। तो एंटर करते हैं, एंटर हमने कर दिया, ठीक है। एंटर करने के बाद यहाँ पर क्या है, वैल्यू। अब इसको क्या करेंगे, ऑटो फिल करेंगे, ठीक है, नीचे तक Formula हम शो करेंगे। अब हमने कर दिया। अब हम यहाँ पर लिखेंगे rank. जैसे हमें ये जानना है कि सेकंड rank पे कौन है, तो यहाँ पर लिखेंगे सेकंड, तो लिखते हैं सेकंड और करते हैं इंटर। तो देखते हैं सेकंड पे कौन आ गया, कृष्णा, तो बिल्कुल राइट आंसर है। Then फिर से हमें ये जानना है कि फर्स्ट rank पे कौन है, तो यहाँ पर लिखते हैं फर्स्ट। ओके, तो हम लिखते हैं फर्स्ट और then enter. तो फर्स्ट rank पे कौन है, संध्या, बिल्कुल राइट आंसर है। तो दोस्तों इस तरीके से आप choose Formula यूज कर सकते हैं। देखिए फिर से दिखाता हूँ, आप choose Formula इस तरीके से कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद है तो प्लीज़ चैनल को LIKE & SUBSCRIBE और बेल आइकन दबाना ना भूलें और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें ताकि आपके फ्रेंड फोन के अंदर ही सीख पाए। तो दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू ट्रिक के साथ। ओके दोस्तों, बाय।